हेलो फ्रेंड्स, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हजूर साहिब नांदेड़ से तो मनमाड जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में 100% इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुका है और हो चुका है तो सीआरएस वगैरह भी कब लिया गया है, तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो को पूरी वॉच करें ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके हजूर साहिब नांदेड़ से तो मनमाड जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में इलेक्ट्रिफिकेशन की अपडेट की। सबसे पहले अगर बात की जाए मनमाड जंक्शन से तो हजूर साहिब नांदेड़ रेलवे स्टेशन के दरमियान में हंड्रेड परसेंट जो है तो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुका है। तो इसमें सबसे पहले अगर बात की जाए मनमाड जंक्शन से तो औरंगाबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में कैसे जो है तो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के ट्रायल्स लिए गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग अंकाई से तो रोटेगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया था, वो ट्रायल जो है तो सक्सेसफुल भी रहा है। उसके बाद दूसरे टप्पे के अंदर काम किया गया था रोटेगांव से तो औरंगाबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में, तो वो काम कंप्लीट होने के बाद फिर रोटेगांव से तो औरंगाबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया था, वो भी जो है तो ट्रायल सक्सेसफुल भी रहा है। उसके बाद में तीसरे टप्पे में काम किया गया था औरंगाबाद से तो जालना रेलवे स्टेशन के दरमियान में। उसके बाद जैसे ही औरंगाबाद से तो जालना रेलवे स्टेशन के दरमियान में हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद ही जो है तो वंदे भारत एक्सप्रेस को चलाया गया जालना रेलवे स्टेशन से तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station के दरमियान में। और चौथे टप्पे में काम किया गया जालना से तो उस्मानपुर रेलवे स्टेशन के दरमियान में। जैसे ही जालना से तो उस्मानपुर रेलवे स्टेशन के दरमियान में इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद जो है तो जालना से उस्मानपुर रेलवे स्टेशन के दरमियान में एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया था। पांचवें टप्पे में काम किया गया उस्मानपुर से तो मानवत रोड रेलवे स्टेशन के दरमियान में। जैसे ही उस्मानपुर से तो मानवत रोड रेलवे स्टेशन के दरमियान में इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो गया, उसके बाद में जो है तो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का भी ट्रायल कंप्लीट किया गया। छठवें टप्पे में मानवत से तो परभनी जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम किया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। डायरेक्ट पिंगली से तो परभनी जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम किया गया और पिंगली से तो परभनी जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया। और उसके बाद जो है तो सातवें टप्पे के अंदर मानवत रोड से तो परभनी जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम किया गया और उसके बाद जो है तो मानवत से तो परभनी जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया। आठवें टप्पे के अंदर काम किया गया निजामाबाद से तो धर्माबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में। जैसे ही निजामाबाद से तो धर्माबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम कंप्लीट हुआ, उसके बाद में एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया, वो भी ट्रायल जो है तो सक्सेसफुल भी रहा है। उसके बाद में नौवे टप्पे को स्टार्ट किया गया। नौवे टप्पा जो है तो धर्माबाद से तो मुदखेड़ जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में था और धर्माबाद से तो मुदखेड़ जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में जैसे ही इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद जो है तो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया धर्माबाद से तो मुदखेड़ जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में। दसवें टप्पे के अंदर मुदखेड़ जंक्शन से तो मालटेकडी रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम किया गया। जैसे ही मुदखेड़ से तो मालटेकडी रेलवे स्टेशन के दरमियान में काम कंप्लीट हो गया था, उसके बाद में 20 जनवरी 2024 को इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का ट्रायल लिया गया मुदखेड़ जंक्शन से तो मालटेकडी रेलवे स्टेशन के दरमियान में। और सबसे लास्ट में अगर बात की जाए हजूर साहिब नांदेड़ रेलवे स्टेशन की, तो उसका लास्ट जो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट किया गया मिरखिल से तो मालटेकड़ी रेलवे स्टेशन के दरमियान में, और वहां पर भी ट्रायल लिया गया 28 मार्च 2024 को, और वो भी जो है तो ट्रायल सक्सेसफुल रहा है। इसी के साथ मैं आप लोगों को बता दूं, औरंगाबाद से हैदराबाद और हैदराबाद से औरंगाबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में चलने वाली औरंगाबाद हैदराबाद एक्सप्रेस में भी Electric लोकोमोटिव लगा दिया गया है और वो जो है तो Electric लोकोमोटिव में रन कर रही है ट्रेन। इसी के साथ में काकीनाडा से शिरडी और शिरडी से काकीनाडा के दरमियान में चलने वाली काकीनाडा एक्सप्रेस को भी जो है तो Electric लोकोमोटिव दिया गया है, लेकिन कभी कभी Electric लोकोमोटिव में आती है और कभी कभी जो है तो डीजल लोकोमोटिव में आती है। इसी के साथ मैं आप लोगों को बता दूं, आने वाले समय में कौन सी कौन सी ट्रेनों को Electric लोकोमोटिव मिलने वाला है। तो सबसे पहले इसमें निकल कर आती है सामने 17058 लिंगमपल्ली से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और 17057 मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज terminals to Lingampalli Devagiri express को भी आने वाले समय में Electric लोकोमोटिव मिलने वाला है। इसी के साथ हिंगोली दक्कन से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज terminals to Hingoli Deccan Janshatabdi express में भी Electric लोकोमोटिव लगा दिया जाएगा। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, बल्लारशाह से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज terminals to Ballarshah Nandigram express के भी जो है तो रेक चेंज होने वाले हैं और उसको जो है तो एलएचबी कोच में बदला जाएगा। और जैसे ही उस ट्रेन को एलएचबी में बदला जाएगा उसके बाद उसको Electric लोकोमोटिव भी दिया जाएगा और इसी के साथ साथ जो है तो उस ट्रेन को फाइनली जो है एक्सटेंड कर दिया जाएगा बल्लारशाह रेलवे स्टेशन पे। और इसमें सामने और एक ट्रेन निकल कर आई है हजूर साहेब नांदेड़ से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज terminals to Hazur Sahib Nanded Tapovan express. और इसमें सबसे लास्ट में ट्रेन निकल कर आती है हजूर साहेब नांदेड़ से तो अमृतसर जंक्शन और अमृतसर जंक्शन से तो हजूर साहेब नांदेड़ के दरमियान में चलने वाली सचखंड सुपरफास्ट एक्सप्रेस को भी Electric लोकोमोटिव मिल सकता है आने वाले समय में। इसी तरीके से जो है सिकंदराबाद से तो मनमाड जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में टप्पे टप्पे से जो है तो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट किया गया और एक एक करके जो है तो Electric लोकोमोटिव्स के ट्रायल लिए गए हैं। और आने वाले समय में कौन सी कौन सी ट्रेन को जो है तो Electric लोकोमोटिव्स मिलने वाले हैं वो भी मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दिया है। तो ये थी आप लोगों के लिए इलेक्ट्रिफिकेशन के कंप्लीट होने की इन्फॉर्मेशन और इसी के साथ आने वाले समय में कौन सी कौन सी ट्रेन को जो है तो Electric लोकोमोटिव मिलने वाले हैं उसकी इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।